हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जब हम लोग का arms and the man play पूरी तरीके से समाप्त हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा, तो उसके बाद हम लोग कैरेक्टर देखेंगे। तो आज से हम लोग कैरेक्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं। चूँकि जो प्ले है वो पूरी तरीके से कंप्लीट हो चुका है, तीनों एक्ट उस, उसके मैंने पढ़ा दिए हैं। तो कैप्टन Bluntschli जो कि इस प्ले का हीरो है, तो सबसे पहले इसी का कैरेक्टर देखेंगे, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर भी है। तो देख सकते हैं कैप्टन Bluntschli को ए प्रोफेशनल सोल्जर, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देता हूँ, उसके बाद मैं कैरेक्टर पर चलता हूँ। एक व्यावसायिक सैनिक है, मतलब प्रोफेशनल सोल्जर मीन्स इसकी इच्छा नहीं है कि भाई वार में जाएं, वार बहुत अच्छी चीज़ है, युद्ध में जाएं, सेना में जाएं, अपनी जीविका के लिए गया है, जीविका लिविंग के लिए। फ्रॉम स्विट्ज़रलैंड, स्विट्ज़रलैंड का रहने वाला है। And who is serving in the Serbian army, और सेवा कहाँ दे रहा है अपना, सर्बियन आर्मी में। रहने वाला स्विट्ज़रलैंड का है, लेकिन दूसरे देश में जाकर सेना में भर्ती हो गया। किस लिए? प्रोफेशनल तौर पर, बस जीविका चलाने के लिए। He is thirty four years old, चौंतीस वर्ष का है, कहीं कहीं पैंतीस वर्ष का भी लिखा होता है। And he is totally realistic about the stupidity of war. War में विश्वास नहीं रखता है, उसकी मूर्ख मूर्खता पर ये विश्वास नहीं रखता है। कहता है वार बहुत बेकार चीज़ है, ही हेट्स वार। अभी मैं आपको आगे बताऊंगा, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहली हेडिंग आपको इंट्रोडक्शन लिखनी है, उसमें क्या लिखना है, he is the most important character, बहुत ही इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है। मैं थोड़ा सा पढ़ देता हूँ। नॉट बिकॉज, ऐसा इसलिए नहीं, he is the titular as well as the real hero of the play, ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि वो टिटुलर है। टिटुलर मीन्स आप कह सकते हैं कि शीर्षक, मतलब इम्पोर्टेंट कैरेक्टर। ऐसा इसलिए नहीं है कि वो इस प्ले का शीर्षक है, बट बिकॉज, बल्कि ऐसा इसलिए है, थ्रू हिम, क्योंकि उसके माध्यम से शॉ यानी जी बी शॉ ने एक्सप्रेसेस हिज ओन आइडिया, अपनी खुद की आइडिया को व्यक्त किया है, एंड ओपिनियंस और विचारों को। अब इसको समझ लीजिए, Bluntschli इस प्ले का इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है, ऐसा इसलिए नहीं है कि वो इस प्ले का शीर्षक है और हीरो है, बल्कि ऐसा इसलिए उसको इम्पोर्टेंट कहा जाता है क्योंकि जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने उसी के माध्यम से अपने आइडिया और विचारों को व्यक्त किया है, यानी आइडिया एंड ओपिनियंस को व्यक्त किया है। ही इज़ हिज माउथ पीस, उसका माउथ पीस है, मतलब दिमाग तो चल, देखिए यहाँ पर मैंने ऊपर ही बता दिया है कि उसके, देखिए आइडिया किसका है, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ का, लेकिन रूप किसका दे रहे हैं, Bluntschli का, तो इसलिए वहाँ पर उसको मुखपत्र कहा गया है। मुखपत्र मतलब माउथ पीस कहा गया है। And spokesman. Bluntschli is the most fascinating and interesting character in Arms and the Man, ये सब आप जान सकते हो। उसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट इसका हेडिंग है वो है आउटवर्ड अपीयरेंस, यानी कि वो कैसा दिखता है। अगर आप पहली बार उसको उसको देखेंगे तो कैसा आपको लगेगा। He is about thirty five years old, कहीं कहीं थर्टी फोर लिखा होता है, दोनों सही है। चौंतीस पैंतीस वर्ष का है जो भी है। Is of medium stature, stature means होता है हाइट, यानी कि मध्यम ऊंचाई का है। He does not possess distinguishing features and appearance, बहुत ज़्यादा आकर्षक नहीं है। But he is attractive. His eyes are quick, उसकी आंखें जो हैं एकदम क्विक है, तेज़, क्लियर, चालाक, indicative of his sharp intelligence, थोड़ा सा बुद्धिमान, चूँकि सेना में है ना तो बुद्धिमान रहेगा। तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। ये दो हेडिंग है। अब इसके बाद हम देखते हैं नेक्स्ट हेडिंग। दूसरी हेडिंग में थोड़ा सा और बचा था, उसको भी देख लीजिए। His manners are energetic and his bearing is manly, तो ये सब आप समझ सकते हैं। थोड़ा सा जोशीला है, एनर्जेटिक है, उसका बोलने का, चलने का, रहने का तरीका जो है एनर्जेटिक। हिज रियलिज्म, वास्तविकतावाद में विश्वास करता है, मतलब भ्रम में नहीं रहता किसी चीज़ के प्रति। Bluntschli is realist, यानी रियलिस्ट है, and believer in realism. He is the only realist in the play, एकमात्र रियलिस्ट है इस प्ले में। He may have a shop shop keeping mind, he may behave like a machine, एक मशीन की तरह बिहेव करता है। He may even be a creature without heart, उसको आप कह सकते हैं कि बिना दिल का है, मतलब वो दिल से नहीं सोचता है, दिमाग से सोचता है, इसीलिए यहाँ पर कहा गया है रियलिस्ट है। He considers thing just as he finds them, वो चीज़ों को वैसे ही सोचता है जैसे वो देखता है, ये नहीं कि लाओ कल्पना करे, कल्पना नहीं, रियलिस्टिक है। He acts just as occasions demands from him, वैसे ही काम करता है जैसा अवसर उससे चाहता है, यानी जैसा अवसर जैसा समय होता है वैसा ही वो काम करता है। He lives in the present, present में रहता है, and never in the past and future, past और फ्यूचर के बारे में कभी नहीं सोचता है। और दोस्तों लास्ट तक आप लोग इसको देखिए, और लास्ट में मैं आपको एक बहुत ही अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ, तो अगर आप लास्ट तक देखेंगे तो उसका फ़ायदा आपको मिलेगा। हिज वर्च्यूज़, उसके गुण कौन कौन से हैं, चौथी हेडिंग। Bluntschli is Chivalrous, although his first appearance does not indicate so. चालाक व्यक्ति है, लेकिन पहली बार जब आप उसको ऐसा देखेंगे तो ऐसा लगेगा नहीं। He is bad to Raina, क्योंकि जब पहली बार वो रैना से मिला था उसके कमरे में तो रैना के लिए वो बुरा इंसान था। But later on we find him gentleman, लेकिन बाद में हम लोगों ने देखा कि वो बहुत जेंटलमैन है। He has soft corner for Raina, उसके दिल में रैना के लिए जगह है। ये सब सारी चीज़ें देखिए आसान है, बट मैं एक बार पढ़ देता हूँ। Yet he wants that she and Sergius should compromise and marry. वो चाहता था कि सर्जियस और रैना कंप्रोमाइज़ करके शादी कर लें। He makes an active attempt for it, एक प्रयास भी किया इसके लिए। This shows his chivalry. When Raina shows love to him he does not take it seriously. जब रैना ने उससे अपना प्यार व्यक्त किया तो उसने इसको सीरियसली नहीं लिया। He does not like to take advantage of the profession of an immature girl. वो रैना को इमेच्योर गर्ल मानता था, सोच, सोचता था कि ये सत्रह साल की है। It is later on the sorry it is later when he realise that she is grown up. बाद में उसको पता चला कि ये रैना तो बड़ी हो गई है, इस सत्रह वर्ष की नहीं तेईस वर्ष की है। That he comes forward with the offer of marriage to her. फिर उससे वो कहता है कि मैं आपसे शादी करने के लिए तैयार हूँ। All these things so that he is a perfectly chivalrous. Okay, पांचवी heading sincere and modest. He takes fancy for Raina and keeps it up to the last. Sergius, who is engaged to Raina, flirts with last sorry flirts with Louka. जो सर्जियस, देखिए Bluntschli जो है वो रैना से ही प्यार करता है और लास्ट तक प्यार करता रहता है, लेकिन सर्जियस है वो प्यार तो रैना से करता है, लेकिन फ्लर्ट किससे करता है? लूका से, यानी लूका से भी कहीं ना कहीं उसका संबंध है। But Bluntschli who silently loves her remains faithful to her. लेकिन Bluntschli जो शांत रूप से रैना से प्यार करता है उसके प्रति वफादार रहता है। He does not boast of his of his abilities and qualities. अपने योग्यताओं का, गुणों का वो कभी बखान नहीं करता, कभी डींग नहीं आंकता। In the work of sending soldier, जब वो सेंडिंग सोल्जर का काम कर रहा था, मतलब सैनिकों की अदला बदली, he works seriously and sincerely, तो बहुत सीरियसली होकर और सिंसियरली होकर काम कर रहा था। Unemotional, छठा क्वालिटीज़ इसका क्या है? Bluntschli अनइमोशनल है, थोड़ा सा इमोशनल नहीं होता है कि किसी चीज़ के प्रति इमोशनल हो जाए। मैंने आपको पहले बताया था realistic. Okay, he does not easily get excited, बहुत जल्दी एक्साइटेड नहीं होता है। हैड बीन इमोशनल, अगर वो इमोशनल हो गया होता, इमोशनल मीन्स किसी के बात को दिल पर ले लेना, तो हैड ही बीन इमोशनल, अगर वो इमोशनल हो गया होता, he would have taken Raina's pinching words to heart, और अगर रैना के वर्ड को, चुभते हुए वर्ड को अगर दिल पर ले लिया होता फर्स्ट टाइम जब मिला था उसके बेडरूम में, and would have out of her bedroom, और अगर उसके बेडरूम के बाहर चला गया होता, that would have been mean death, तो शायद वो मर गया होता, क्योंकि रैना ने कहा जाओ नीचे, अब तुम देखो आराम से उतर जाओ पाइप के द्वारा, तो अगर इस बात को अपने दिल पर लेकर वो नीचे चला जाता तो उसको गोली मार दिया जाता। तो थोड़ा सा अनइमोशनल था। ही इज़ ऑलवेज कूल, हमेशा कूल रहता था, and collected. He has sentiment and thought, भावुक भी था लेकिन विचार भी करता था, ऐसा नहीं बस भावना में बह जाए। Foresight and insight, impulse and determination, he is the most serious character in the play. Okay, सातवीं हेडिंग है हिज लव फॉर रैना। देखिए both Sergius and Bluntschli have love for Raina, दोनों प्यार करते थे रैना से, but their love are different from each other, लेकिन दोनों का प्यार एक दूसरे से अलग था। सर्जियस लव हैज़ रोमांटिसिज्म, यानी सर्जियस के प्यार में रोमांटिसिज्म था, but Bluntschli's love has sense of realism, लेकिन Bluntschli के लव में कौन क्या था, सेंस ऑफ रियलिज्म था। Bluntschli does not want to come between Raina and Sergius, बीच में आना नहीं चाहता था, but unfortunately they got married, लेकिन अंत में शादी रैना और Bluntschli की ही होती है भाग्य से। हालांकि वो बीच में नहीं आना चाहता था, वो चाहता था कि रैना और सर्जियस कंप्रोमाइज़ करके शादी कर लें। लास्ट हेडिंग है इसकी conclusion. In conclusion we can say that Bluntschli is a new type of hero, एक नए प्रकार का हीरो है। He is a practical wisdom who has no illusions about the life and things. चीज़ों के प्रति, जीवन के प्रति उसका कोई भ्रम नहीं है। इल्यूजन्स मीन्स भ्रम। He is a professional soldier and hates war, war से हेट करता है। He has joined army to earn his living, अपनी लिविंग को कमाने के लिए, अपनी जीविका को चलाने के लिए उसने आर्मी ज्वाइन किया था। ओके, तो इस प्रकार ये कैरेक्टर समाप्त हुआ। और इस कैरेक्टर का, या हम कहें कि ये जो पूरा का पूरा कैरेक्टर है, आपको लिखना नहीं पड़ेगा क्योंकि मैंने इसका पीडीएफ बनाया है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिए। यही मुझे आपको लास्ट में बताना था। ओके, तो अगले वीडियो में मिलते हैं अगले कैरेक्टर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।